अंकिता लोखंडे मनारा को टोन मार रही है और मुनावर की बिचिंग कर रही है वो भी आईशा और अनुराग के साथ मिलके अब ये सब चीज़े चल रही है जहां पर अनुराग यानि बाबु भाईया और अंकिता बैठी है अंकिता जो सुभा से कहीं पर गुम थी उनका कहना ये है कि भाई इनकी तबीद खराबत इसलिए लेटी हुई थी अब ही जो जैसी ही उठी है तब इन्होंने सोचा कि भाई मेरा कॉंटेंट भी तो थोड़ा जाना चाहिए तो थोड़ा बहुत कुछ ऐसी चीज कर लो कि content जो है बाहर निकल जाए मैं पहली बार अंकिता के बारे में इस तरीके की बात कर रही हूँ otherwise मैं अंकिता के बारे में ऐसी बात नहीं करती because मुझे भी वो ऐसी इतनी बुरी नहीं लगती पर अब जिस तरीके से उसे जो चीज़े की है तो मुझे पता चला कि भाई वो भी करती है हरकते लोग ऐसे ही उसको नफरत नहीं कर रहे हैं सोशल मीडिया पर अंकितालो खंडे को मनारा जो है वहाँ पर जिम कर रही है अगर चाहती तो मनारा जो है उसको पलट जवाब दे सकती थी पर मनारा नहीं यह सब चीज़े नहीं की मनारा अपने ही टेंशन में इतनी ज़दा टेंस है वो क्या दूसरों के इसमें लफडे में जाके अपना मुद्दा उठाए को इसको फरक भी नहीं पढ़ रहा है वो जिम कर रही है अपने उपर कॉंसेंट्रेट कर रही है चुकि बहुत ही बड़ी है वहीं पर मनारा बहां से निकलती है तो मुनावर के बारे में बोलने लग जाती है पर अब भी वो समस्ता ने उसने मिचे बहुत हर्ट किया है मुना ने वहां पर विक्की भी आता है विक्की बोलता है अब वो उक्किपाइड है ना तो वो बोलती है हाँ वो ठीक है बट फिर भी वो फिलिंग नहीं आ रही है वो feeling नहीं दे रहा भाई वो दे नहीं रहा तो अंकेता लोखंडे आप उसके सामने opposite तो खड़ी हो उसने कितनी बार आपको ऐसा किया है कि आप at least opposite खड़ी हो क्योंकि कोई तो opposite आना चाहिए तभी तो लोगों को मज़ा आगा डिवाइड होगे तभी तो गेम देखने के लिए मिलेगी पर अंकेता लोखंडे को तो यह करना ही नहीं है फिर से बोल लगी मैं ऐसी हूं मैं क्या करूँ इसी के साथ ने लेती हूं जासत नमस्कार